हेलो गाईज आप सबका वेलकम है जेडी क्लासिज में और आज हम सीखेंगे ट्रेंगल्स काउंटिंग के उपर कुछ ट्रिक्स तो मैं आपको बताना चाहता हूँ में भी आपको ये ना पता हो अगर आपको पता है तो बहुत बढ़ी है वो ही है पहले आपको ये जो स्मॉल ट्रेंगल्स दिये रखे है इनको इन में नम्बरिंग डालनी पड़ेगी वन जैसे टू आप बैसे वैसे काउंट भी कर सकते हो 16 ये टोटल 16 ट्रेंगल्स है जो स्मॉल ट्रेंगल्स है इसमे तो जस्ट ट्रिक क्या आपको जितने ट्रेंगल्स होंगे उनको 2 से मल्टिप्लाइ करना है हो और माइनस 5 करना है में जितने भी ये स्मॉल ट्रेंगल्स है उनका डबल करना है 16 का डबल 32 minus 5 16 to the 32 minus 5 is equal to 27 तो it means इस figure में total जो triangles है वो है 27 तो आप इससे easily find out कर सकते हैं within few seconds कोशन देखते हैं second question का कुछ figure इस तरह से है इस type के questions में हमें सिर्फ simply numbering करने है 1, 2, 3 and 4 and then हम क्या करते हैं जैसे आपने step को कोशन देखोगा अगर मैं आपको एक ही figure दूँ तो इसमें total कितने triangles हैं 1, 2 and ये एक ये बड़ा वाला triangle ये 3 तो total 3 triangles हैं इसी के ही base पे ये वाला कोशन बनाया गया है 1, 2, 3, 4 तो आपको पहले numbering करके इन में क्या करना है जस्त इनको simply add कर देना है थर टाइप में जो figure है ये काफी कोशन में यूज की जाती है तो आपको जस्त यार रखना है कि इस figure में जो number of triangles होते हैं वो 8 होते हैं 8 number of triangles होते हैं वैसे हम count करके भी दिखाते हैं जैसे 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 5 और 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 8 तो number of triangles इस type की figure में 8 होते हैं मैं इसका part 2 भी बनाऊंगो जिसमें कुछ questions भी होंगे अगर आपको ये वीडियो अच्छी रगी हो तो वीडियो को like कीजिए share कीजिए and channel को subscribe कीजिए thank you so much for watching it